मोगरा के पौधे पर फ्लावरिंग लेने का समय आ गया है। जनवरी के अंत में और बसंत ऋतु के शुरू में मोगरा को बहुत ही अच्छे से फर्टिलाइज़ करना पड़ता है, तभी आप मोगरा में बहुत जल्दी मार्च के शुरू में ही फ्लावरिंग ले पाएंगे। मोगरा के पौधे पर एक कंप्लीट वीडियो मैंने शेयर किया था। यदि आपने उस खाद को नहीं डाला है तो पहले उस खाद को डालिए, उसके बाद जो आज के वीडियो में टिप्स बता रही हूँ इसको फॉलो कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी उस वीडियो का। मोगरा का पौधा जैसा कि हम सबको पता है नवंबर के बाद डॉर्मेंट हो जाता है, यानी पौधा अपनी ग्रोथ नहीं दिखाता है या कई बार पत्तियां पीली हो जाती हैं। लेकिन ये खाद डालने से आपके मोगरा की ग्रोथ भी अचानक, आप यूं कह सकते हैं, सात से आठ दिनों में बढ़ने लगेगी। और यदि पत्तियां पीली होकर के गिर रही हैं, जैसा कि कई लोगों की क्वेरी है कि मोगरा बिल्कुल सूख रहा है, तो पत्तियां हरी भरी निकल करके आएंगी। मोगरा पर कंप्लीट केयर उस वीडियो में मैंने बता दिया है, तो प्लीज़ मैं बार बार रिकमेंड कर रही हूँ, आप उसको देख लीजिए, क्योंकि आज के वीडियो में मैं ब्रीफ कर रही हूँ, सिर्फ थोड़ा ही बता रही हूँ। तो आपको ये पता होना चाहिए कि मोगरा को जनवरी के एंड में ज़रूर खाद दे देना चाहिए। अब कई लोग कहेंगे कि धूप कम है तो ऐसे में क्या खाद देना चाहिए। धूप एक से दो घंटे की तो सभी जगहों पे आ रही है, तो मोगरा को आप खाद दे करके धूप में ही रखिए। पानी आप अब एक दिन या दो दिन गैप करके दे सकते हैं। वेल ड्रेन सॉइल तो है ही। अब खाद की बात कर लेते हैं, कौन सा खाद देना है। देखिए ये है Epsom salt. Epsom salt बहुत आसानी से आपको नर्सरी पर मिल जाएगा, ऑनलाइन मिल जाएगा। ऑनलाइन लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप ले सकते हैं। ये आधा चम्मच Epsom salt आप आठ से दस इंच के कंटेनर में डालिए। यदि मिट्टी ऑलरेडी गीली है तो आप ड्राई फॉर्म में डालिए, और यदि मिट्टी सूखी हुई है तो आप इसे पानी में घोल करके डालेंगे। पानी की मात्रा अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, गमले की जितनी भी ज़रूरत है उस हिसाब से। पंद्रह दिनों के बाद इसे फिर से आप रिपीट करेंगे। इससे दो तीन फायदे एक साथ होंगे। पत्तियां बहुत हरी हरी लश ग्रीन निकल करके आएंगी, साथ ही पौधे की ग्रोथ सडनली तेज हो जाएगी। और क्योंकि अब मोगरा आने वाले छः महीने तक बिना रुके कॉन्टिन्यूअस फ्लावरिंग करता रहेगा, लेकिन जिन पौधों में ज़्यादा फ्लावरिंग होती है उन्हें सिस्टमेटिकली खाद देने की ज़रूरत होती है। इस खाद को सुबह शाम किसी भी टाइम में दे सकते हैं और किसी भी सीज़न में दे सकते हैं, सिर्फ डॉर्मेंट वाले सीज़न को छोड़कर, यानी दिसंबर और नवंबर को छोड़कर। मोगरा के पत्तियों पर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि पत्तियां यदि आपके यहाँ सूख रही हैं तो वो पत्ती हरी हरी निकल करके आएगी। सूखी हुई पत्ती को आप काट करके निकाल सकते हैं। मोगरे के पौधे को यदि आप न्यू लगा रहे हैं तो वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए, और इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि मोगरा एक हैवी फीडर है, इसे हमेशा खाद देनी पड़ती है। ये जो खाद आप देख रहे हैं ये पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था किस तरीके से चायपत्ती में ये खाद मिला करके देना है, चायपत्ती की खाद को किस तरीके से मोगरे पर देना है। इस वजह से ही मेरे मोगरे की पत्तियां अब लश ग्रीन निकल करके आई हैं, जो पत्तियां येलोइश हो गई थी।
उन्हें कट करके हटा दीजिए और इस खाद को देने से आप लश ग्रीन पत्तियां ले पाएंगे। और जैसा कि हम सबको पता है कि प्लांट अपने पत्तियों से ही भोजन बनाता है। देखिए, मैं ये पिछले वीडियो का आपको दिखा रही हूँ कि पत्तियां इतनी तरोताज़ा नहीं दिख रही थी, लेकिन उस खाद को देने के बाद अब न्यू लश ग्रीन पत्तियां आई हैं। ये जो Epsom salt है, इससे स्टेम भी मोटा होगा और आपके पौधे को आप यूँ कह सकते हैं कि रिजुनवेट करेगा, यानी कि डोरमेंसी के बाद इस खाद को देने से आपके पौधे की मिट्टी भी बहुत उपजाऊ होती है। ये जो Epsom salt है, ये आप अपने सभी पौधों को दे सकते हैं। इससे जिन पौधों में ग्रोथ नहीं हो रही है या जो पौधे डोरमेंट थे और अब उनमें फ्लावरिंग का समय धीरे-धीरे नज़दीक आ रहा है। ये जो मोगरे का पौधा है, इसे आप जब अभी धूप निकलने लगेगी, आप प्रॉपर सनलाइट में रखिए, मोगरे को शेप दे सकते हैं। कई लोग कह रहे थे कि रिपोर्ट कब कर सकते हैं, रिपोर्ट करने का ये बिल्कुल उचित समय है। धन्यवाद।